हेलो दोस्तों, मैं हूं mobile wala youtuber और आप देख रहे हैं मुझको। दोस्तों, मैं mobile wala youtuber इतना जल्दी वायरल कैसे हो गया, मेरा चैनल इतना जल्दी ग्रो कैसे हो गया, उसका जो सीक्रेट है मैं वो आपको बताने वाला हूं आज। क्योंकि बहुत से लोग कमेंट कर रहे थे, मेरी बहनें कमेंट कर रही थी, बहुत से मेरे भाई लोग कमेंट कर रहे थे और कह रहे थे कि सर आप ये बताइए कि आप इतना जल्दी वायरल क्यों हो रहे हैं, क्या ऐसे आप टेक्निक लगाते हैं जिससे कि आपकी वीडियोज पे इतना व्यूज आता है और आप फटाफट वायरल ही होए जा रहे हैं। आज आप देख सकते हैं मेरे चैनल्स पे 12,000 से ज्यादा सब्सक्राइबर जुड़ चुके हैं। ठीक है, आज कितना तारीख है? आज सॉरी 21 अक्टूबर है। ठीक है, 21 अक्टूबर को आज 12,000 से ज्यादा सब्सक्राइबर जुड़ चुके हैं। और जब आप ये वीडियोस देख रहे हैं तो पता नहीं कितने हैं, मुझे नहीं मालूम, आप कमेंट करके बताइएगा। तो 5 ऐसा काम मैं रोज करता हूं, 5 ऐसा काम मैं रोज करता हूं जो आपको भी करना चाहिए और आप भी सफलता की तरफ पहुंचने लगेंगे। ठीक है, वो मैं आपको बता रहा हूं। इस वीडियो को ध्यान से देखिएगा, स्किप मत कीजिएगा। जो तीसरा और पांचवा है वो सबसे महत्वपूर्ण लाइन है, ठीक है, उसको ध्यान दीजिएगा। एक लाइक तो कर ही दीजिएगा, ये मैं आपसे मांग रहा हूं यार, एक लाइक कर दीजिएगा। हर वीडियो में कहता हूं कि लाइक करते हैं तो उससे बहुत मुझे मोटिवेशन मिलता है। आप ही लोग हैं कि मुझे सपोर्ट कर रहे हैं, वरना तो मैं टूट चुका था। मैं सोचता था कि अब तो कुछ होने वाला नहीं है, क्योंकि इस भी चैनल पे मैं 1 2 3 वीडियो डाला लगातार, बड़ी मेहनत से बनाया, लेकिन चल ही नहीं रहा था। लेकिन फिर भी मैंने कुछ इसमें ट्रिक लगाया, दिमाग लगाया और उसके बाद से ये चैनल चलने लगा। वही मैं आपको बताने वाला हूँ। ठीक है, तो सबसे पहला जो मेरा काम था, ध्यान से सुन लीजिएगा। सबसे पहले मैं क्या करता था कि जो भी बड़े बड़े यूट्यूबर हैं, जो मतलब कि जिनका लाखों में सब्सक्राइबर था या है, मतलब कि 10 लाख है या 5 लाख है या उससे ज्यादा सब्सक्राइबर वाले जितने भी यूट्यूबर हैं जो मेरे कैटेगरी में आते हैं, है ना, या फिर मेरे कैटेगरी में नहीं भी आते हैं, मैं ये नहीं कह रहा हूं कि जो मेरे कैटेगरी में आते हैं, जो नहीं भी आते हैं, उनके कमेंट बॉक्स में जा करके मैं कमेंट करता था। अब देखिए, बाकी जो सब कर रहे हैं, ये करो, आप मुझे सपोर्ट करो, मैं सपोर्ट करूंगा, मैं ये नहीं लिखता था। मैं उसमें कुछ ऐसी वर्ड का यूज करता था, वैसा वर्ड मैं लिखता था जिस वजह से वो बंदा जो है कमेंट पिन कर देता था मेरा। ये भी ध्यान दीजिएगा, कमेंट पिन कर देता था। अब मैं आपको ये नहीं बताने वाला कि आप क्या लिखो, आप अपने माइंड से लिख सकते हो, लेकिन मैं कमेंट करता था। और देखिए, ये मेरा सबसे बड़ा, मतलब क्या बोलूं आपको, ब्रह्मास्त्र है जो मुझे बहुत ज्यादा हेल्प किया है। मैं लोगों के वीडियोज में जा करके, है ना, बड़े बड़े जो क्रिएटर हैं उनके वीडियोज में जा करके अच्छा सा एक प्यारा सा एक कमेंट करता था और उसकी वजह से मेरे कमेंट को वो पिन कर देते थे। नहीं भी करते थे कोई बात नहीं, लेकिन मैं कमेंट करता था। उससे मुझे बेनिफिट ये होता था कि जो मैं कमेंट लिखता था उससे बाकी के जो ऑडियंस है, जो बाकी के दर्शक है, उस कमेंट को पढ़ करके मुस्कुराते थे या खुश होते थे या नाराज होते थे, मतलब उसमें कुछ अपना रिएक्शन दिखाते थे। पहला काम यह है। देखिए, मैं ये काम करता हूं, आप इस मतलब इसको करो या ना करो, मैंने तो किया है और आप भी चाहें तो कर सकते हैं। प्यारा सा कमेंट।
और मैं आपको बता रहा हूं दूसरा मैंने क्या किया था। दूसरा मैंने ये किया था कि मैं अपने जो मेरा youtube channel का जो आईडी है ना, जो youtube channel का लोगो है, मैं उस आईडी से सिर्फ और सिर्फ वही वीडियोस देखता था जो मेरे कैटेगरी का है। ये बात कोई नहीं बताता है आपको, और पता नहीं लोग ट्राई करते हैं कि नहीं करते हैं, मैं तो करता हूं। मैं उस आईडी से, जो मेरा ये चैनल है mobile wala youtuber, इस आईडी से मैं सिर्फ वही वीडियोस देखता हूं या वही वीडियोज मैं मतलब प्ले करता हूं जो मेरे कैटेगरी का है। मेरे मतलब समझ रहे हैं ना कैटेगरी, जैसे मेरा टेक कैटेगरी का है तो मैं टेक कैटेगरी का ही वीडियोज प्ले करता हूं। इससे मैं फालतू का, जैसे फालतू में जो मेरे काम का नहीं है या फिर जो नॉलेज मेरे को काम का नहीं है या फिर अदर किसी कैटेगरी का कोई वीडियोज है, मैं उसको प्ले नहीं करता हूं। इससे ये मेरा मतलब सीक्रेट है। अब मानो ये काम करेगा या ना करेगा, लेकिन मेरा तो किया है, इसलिए मैं आपको बता रहा हूं। मैं इस आईडी से सिर्फ वही वीडियोज प्ले करता हूं जो इस कैटेगरी का है या मेरे कैटेगरी जैसे मिलता जुलता है, वही वीडियोज मैं देखता हूं। एक ही कैटेगरी का वीडियोज, अब ये समझ रहे हैं ना, एक ही कैटेगरी का वीडियो। ऐसा नहीं कि कोई भक्ति, कोई साधु बाबा या कोई प्रवचन या कोई गाने मैं इससे नहीं सुनता हूं। उसके लिए मेरे पास अलग आईडी है, उससे मैं सुन लेता हूं। लेकिन इससे मैं सिर्फ वही वीडियोज प्ले करता हूं जो मेरे कैटेगरी का है। जैसे मैं सब्सक्राइबर कैसे बढ़ाएं, वॉच टाइम कैसे बढ़ाएंगे, मतलब A to Z tech category में, ठीक है। या मोबाइल फोन का कोई रिव्यू आ रहा है या कोई बड़ा यूट्यूबर बता रहा है कोई अपडेट के बारे में, मैं वही एक आईडी से एक ही वीडियोज देखता हूं जिससे मेरा चैनल है, और से नहीं, जिससे मेरा चैनल है उसी से, ठीक है। ये मेरा दूसरा काम है। अब मैं आपको बताता हूं तीसरा। तीसरा मैं ये करता हूं कि मैं कभी भी अपनी वीडियोज में झूठ नहीं बोलता। इस बात को समझिएगा, ये सबसे बड़ा पावर है। जो भी मेरी वीडियोज हैं आज तक, आप जाकर के पीछे देख लीजिएगा, वैसे तो ज्यादा वीडियोज है नहीं, तो मुश्किल से 25-30 वीडियोज होंगे, 25-30 से कम ही होगा। और ये मेरे जितने वीडियोज हैं सारी वीडियोज में मैंने सच बोला है। कोई भी बंदा अगर मुझसे मिले कहीं पे भी तो ये नहीं कह सकता कि आपने उस वीडियोज में झूठ बोला था। ये मैं आंखों में आंखें डाल करके कह सकता हूं कभी भी। ये मेरा सबसे बड़ा सीक्रेट है जो मैं आपको बता रहा हूं। आप भी अपने वीडियोज में ऐसा जरूर कीजिएगा, तभी आप ग्रो होंगे। मैं देखो कोई भी वीडियो बनाता हूं उसमें सच बोलता हूं, क्योंकि मैंने जो अनुभव किया है, जो मैंने किया है या जिस तरीके से हो सकता है मैं वही बताता हूं। मैं ये कभी नहीं कहा हूं कि आप 5 मिनट में ये कर सकते हो, 5 मिनट में ये कर सकते हो और मतलब आपको मैं बेवकूफ बना दूं और आप मुझे देख लो, मेरे व्यूज आ जाए। मैं ये कभी नहीं किया हूं। जा करके मेरी किसी भी वीडियोज में देख लीजिएगा, ठीक है। जो मेरे पास है वही दिखाता हूं, जो मेरे पास नॉलेज है मैं वही बताता हूं। ये सबसे बड़ा, अब क्या बोलूं आपको, सबसे बड़ा कारीगर ये नियम है, सबसे बड़ा ब्रह्मास्त्र है ये, है ना। ब्रह्मास्त्र से बड़ा कोई अस्त्र नहीं होता ना, ठीक वैसे ये ब्रह्मास्त्र है। सच बोलिए, जितना आता है ना, जो भी आता है। देखिए भाषा जो मेरा लैंग्वेज है, जैसे मैं हिंदी में बोल रहा हूँ, हालांकि हमारा गांव का लैंग्वेज कुछ और है, लेकिन ये जो मैं बोल रहा हूं ये कोई बनावटी बात नहीं बोल रहा हूं, जैसा अंदर से आ रहा है, है ना, बिल्कुल देहाती भाषा, एकदम मतलब शुद्ध सरल भाषा, वैसा मैं बोल रहा हूं। ऐसा नहीं कि कोई इसमें अंग्रेजी शामिल कर रहा हूं अच्छा दिखने के लिए, अच्छा बनने के लिए। जैसा हूं वैसा आप लोग जानते हैं और मुझे देख रहे हैं, ठीक है। अगर मैं यहां चाहूं तो मैं क्या क्या नहीं लगा सकता, लेकिन मैं नहीं लगाता हूं, सिंपल बन के रहता हूं। गांव में भी लोग मिलते हैं तो कहते हैं यार इतना बड़ा यूट्यूबर, मतलब इतना तेरा ये है वो है, और तू एकदम कैसे ही रहता है यार। अभी भी मैं क्या बोलूं आपको, मैं आपको दिखाता हूं। देखिए लोअर है, ये टी शर्ट है, और बस इसी में मेरी जीवन कट रही है। आज तक मुझे शर्ट में नहीं देखे होंगे, मतलब शर्ट पहन करके वीडियोज मैंने आज तक नहीं बनाया। क्यों? मैं चाहता तो पहन सकता था, लेकिन मैंने सोचा नहीं है, दुनिया जो कर रही है मैं उससे बिल्कुल विपरीत करूंगा। दुनिया सब कोट पैंट पहन करके, टाई बेल्ट लगा करके, पता नहीं वो बन ठन करके बनाती है दिखाने के लिए, आपको मतलब आकर्षक करने के लिए। मैं वो सब नहीं करता। जैसा हूं, ये जैसा आपका भाई है ना, वैसा ही सिंपल में आपको बताता है। तो ये मेरा सबसे बड़ा कारीगर है कि मैं झूठ नहीं बोलता, सच बताता हूं। और चौथा जो मेरा सीक्रेट है, चौथा जो मेरा राज है, वो मैं आपको बता रहा हूं। आपको मैंने पिछले वीडियोज में या कई वीडियोज में बताया भी है कि मैं वीडियोज को 3 मिनट से ऊपर का बनाता हूं, समझ रहे हैं ना। कोई भी वीडियोज मेरी है तो आप जा करके देख लीजिएगा, 3 मिनट से कम से कम 3 मिनट से ऊपर का है। 1 मिनट, 2 मिनट, 1.5 मिनट, आधा मिनट, 30 सेकंड का मैं वीडियोज नहीं बनाता हूं। कभी भी मेरी वीडियोज होती है वो 3 मिनट से ज्यादा का होती है, है ना। कम से कम 3 मिनट और अधिक से अधिक 5 मिनट, 10 मिनट का भी आप बना सकते हैं। नवे हैं तो अब मैं ये नहीं कहूंगा आप इतना आधा आधा घंटा का बनाओ, क्योंकि आपसे तो बनेगा ही नहीं। अरे 1 मिनट बात करना, 1 मिनट किसी से मतलब मोबाइल में रिकॉर्ड करना, अपना खुद 1 मिनट आप बात करके देखिएगा, आदमी नहीं बोल पाता है, सोचता है क्या बोलूं कैसे बोलूं, क्योंकि उसको कुछ पता ही नहीं है। और मैंने मान लो कि मतलब youtube पे काम करते करते youtube पे अब कुछ नॉलेज हो गया है तो अब धड़ाधड़ बोल रहा हूं। लेकिन मेरी पहली वीडियो थी वो भी इस तरीके से, वो मैंने पहले वीडियो बनाया था मोटिवेशनल, एक दूसरा चैनल है उस पर मैंने बनाया था मोटिवेशनल। क्या, हेलो दोस्तों, आप जो चाहो अपने जीवन में कर सकते हो, भगवान ने, ऐसा मैं बोलता था। मतलब एक मोटिवेशनल वीडियो था ना, मोटिवेशनल किसी को देख करके मैं मोटिवेट सोचा कि मैं मोटिवेशनल वीडियोस बना सकता हूं, तो मोटिवेशनल वीडियोस बना रहा था, तो मैं रुक रुक के ऐसे ही बोल रहा था, ठीक है। तो अभी उस टाइम का और इस टाइम का कुछ अंतर, क्या बहुत अंतर है, है ना, मतलब कि 100% से कई गुना परसेंट मैं आपको बता सकता हूं अंतर है। अब मेरी पहली वीडियो जा करके देखेंगे ना आप लोग हंसेंगे, और ये मत कहना कि भाई उसका लिंक दो, मैं वो देने वाला नहीं हूं, क्योंकि मेरी आप मतलब खिंचाई ना करना, है ना। तो ये कारण है। अब मैं आपको बताता हूं पांचवा, और पांचवा जो मैं आपको बता रहा हूं, पांचवा नियम मेरा क्या है कि मैं देखिए, मैं पहले लेबर चौक पे काम करता था, आप लोगों को पता होगा, नहीं पता होगा तो मैं आपको बता दूं। मैं पहले चंडीगढ़ एक जगह है, आप लोग सुने भी होंगे, दिल्ली से आगे है चंडीगढ़। चंडीगढ़ में मैं लेबर चौक पे रोड पे खड़े होकर के लोगों के घर में जा करके दिहाड़ी का काम करता था। ईंट, मसाला, छरिया, इंगल, पत्ती, राउंड, गिट्टी, बालू, इन्हीं कंधों पे, इन्हीं सर पे उठा करके लोडिंग अपलोडिंग किया है। और मैं बहुत दिन तक, कम से कम 3 साल, 3 वर्षों तक मैंने ये काम किया है लेबर चौक पे। ठीक है, अभी आपके सामने बोल रहा हूँ ना तो आपको लग रहा होगा कि यार बहुत समझदार आदमी है, बहुत अच्छा आदमी है, बहुत बेकार आदमी है, कुछ भी आप समझ रहे होंगे। लेकिन बहुत से लोग तो समझदार ही समझ रहे होंगे, लेकिन नहीं यार, मैं लेबर था पहले। अब लेबर चौक से, अब मुझे ये youtube कुछ नहीं मालूम था कि क्या होता है। तो मैं उस लेबर चौक पे जब काम करता था ना, तो फिर भी मेरे अंदर एक एटीट्यूड था कि मैं एक न एक दिन अमीर बनूंगा और मुझे बहुत कुछ आता है। कुछ भी नहीं आता था, फिर भी मेरे अंदर ये एटीट्यूड पता नहीं कहां से था कि मुझे बहुत कुछ आता है, मैं बाकियों से बिल्कुल समझदार हूँ। क्योंकि बाकी जो मेरे साथ लेबर थे ना, वो मतलब रातों दिन उसी में दिमाग लगा रहे थे कि कैसा ट्रक आएगा, कैसे लोडिंग करेंगे, कैसे इसको माल करेंगे। मैं उसमें दिमाग उनका लगता था और मैं कर रहा था मजबूरी में, क्योंकि मेरे घर में इतनी ज़्यादा हालत खराब थी, 10-10 रुपए के लिए झगड़ा होता था। घर में सब्जी खरीदने के लिए पैसे नहीं होते थे, तो हमारे माता पिता आपस में लड़ते थे। दादाजी हमारे हैं, उनसे झगड़ा हो जाता था सब्जी तरकारी भाजी खरीदने के लिए, 10 रुपए नहीं होते थे यार, सोचो कितना ज़्यादा तकलीफ थी। तो मैं उस गरीबी को समझता हूँ, तो कभी भी मैं अपनी वीडियोज जब भी बनाता हूँ इस चैनल पे, कभी मैं वीडियोज बनाता हूँ तो मैं उस गरीबी, देखो वीडियोज बनाने से पहले ना मैं उस गरीबी को पहले याद कर लेता हूँ और भगवान को प्रणाम करके कहता हूँ कि हे भगवान, मेरे से जो भी अंदर से निकालना एकदम सच निकालना और कुछ ऐसा निकालना भगवान कि मैं किसी का कुछ मदद कर सकूँ यार। क्योंकि ये लाखों लोग, हजारों लोग मुझे देखते हैं और वो एक आस लगा के बैठे हैं, सोचते हैं यार कि इसके जैसा मैं भी कभी बनूंगा, मेरे जैसा वो बनना चाहते हैं, आप भी बनना चाहते होंगे। तो मैं उसको महसूस करके फिर बोलता हूँ, और जो महसूस करके जो मैं बोलता हूँ ना, तो मेरे अंदर से जो आवाज आती है, जो मतलब अंदर से निकलता है, उसको मैं क्या नाम दूं यार, वो एक पावर है, वो एक शक्ति है जो शब्दों में बयान नहीं कर सकता, वो मैं ही समझ सकता हूँ। आप भी जब सच बोलोगे ना, अपने वीडियोज में जब आप बनाओगे और सच बोलोगे बिल्कुल ईमानदारी से, उस गरीबी की समझ करके कुछ लोगों को ज्ञान दोगे या बताओगे ना, अपने से रिलेट करा करके जब बोलोगे आप, तो आपको भी फील होगा, है ना, और कहोगे यार वास्तव में अगर जीवन खुशी, मतलब खुशी से जीना है ना, ग्रोथ पाना है, नाम कमाना है, दौलत कमाना है, मतलब अच्छाई से जीना है, तो आप उस सच का साथ छोड़ ही नहीं सकोगे, चाह करके भी नहीं छोड़ सकोगे। जैसा मेरे साथ होता है, मैं चाह करके भी अगर मैं आपसे झूठ बोलना चाहूँ तो मेरे से निकलेगा ही नहीं, झूठ नहीं निकल सकता है, क्योंकि अब मेरी ऐसा हालत हो गया है कि झूठ निकलेगा ही नहीं।
तो ये 5 बातें मैंने आपको जो बताया, ये 5 बातें मैं फॉलो करता हूँ प्रत्येक दिन। वीडियोज बनाने के पहले मैं इसको पहले अच्छे तरीके से सोच समझ लेता हूँ कि क्या मुझे बोलना है, और यही मेरा सफलता का राज है। और इसीलिए जो मेरे दर्शक हैं या आप मुझे देख रहे हैं, इसीलिए आप लोग मुझे प्यार दे रहे हैं। और देखो यार, मैंने पहले भी कहा था कि इस चैनल से कमाई हो या ना हो, मुझे इससे कोई फर्क पड़ने वाला नहीं है। मैं पहले भी कहा था और आज भी कह रहा हूँ। अब बहुत से लोग हैं जो ये कहेंगे कि भाई इसका तो फिर आप मोनेटाइज क्यों किए इसको ये, अरे भाई अगर नहीं करेंगे, मोनेटाइज नहीं करेंगे तो सोचो कि फायदा क्या है। मतलब चैनल बनाने से, इतना मेहनत करने से क्या फायदा है? जो भी अर्निंग हो रही है होगी होगी, नहीं होगी नहीं होगी, कोई बात नहीं। अरे ये जब नहीं था तभी तो हम जी रहे थे ना, तभी तो जो कुछ करना था कर रहे थे। लेकिन अब अगर मैंने कुछ सीख लिया है, कुछ समझ लिया है, मेरा चैनल ग्रोथ हो रहा है, तो मैं इसको अपने तक क्यों रखूं? मैं इसको आपके साथ शेयर करूंगा और मैं आपको आने वाली वीडियोज में बताता जाऊंगा कि मैं कौन सा ट्राइपॉड, कौन सा माइक, कौन सा कैमरा, कौन सा, वैसे तो कैमरा नहीं, मोबाइल से मैं अभी बना रहा हूँ, लेकिन मैंने कैमरा वैमरा भी सोचा है सब करने के लिए। तो आने वाले मेरी वीडियोज में मैं आपको बताता जाऊंगा कि 1000 सब्सक्राइबर पूरा करने के लिए क्या करना होता है, 4000 घंटा वॉच टाइम पूरा करने के लिए क्या करना होता है, और सब कुछ मैं आपको बताऊंगा। तो इसलिए कह रहा हूं, इस mobile wala youtuber पे यदि आपने विश्वास किया है तो इसको सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और कमेंट में मुझे अपना राय जरूर दीजिएगा। बहुत से लोग हैं जो कमेंट ही नहीं करते हैं, कमेंट कीजिएगा, कमेंट करना मेरे भाई, कमेंट करने से फायदा होता है। मैं आपको बताऊं, पहले भी शुरू में बताया था, कमेंट करना चाहिए, कीजिएगा कमेंट। तो चलिए मैं मिलता हूं फिर आपसे एक नेक्स्ट वीडियो में। शायद जो मैंने 5 tips बताया आपको अच्छा लगा होगा और आप फॉलो जरूर कीजिएगा, ठीक है। मैं मिलता हूं फिर आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए खुश रहिए, खुश से बात रहिए। जय हिंद।